पंच्छतंत्र की कहानी शेर और भालू नवस्ते दोस्तों, कैसे हो आप? मैं आपकी दोस्त वान्शिका, आज आपके लिए प्यारी सी कहानी लेकर आई हूँ शेर और भालू की तो चलिए सुनते हैं शाम नाम के जंगल में सालों पहले एक शेर रहता था वह शेर काफी चालाग था इसे हर एक जानवर से दोस्ती करके उसका फाइदा उठाने में खूँ मज़ा आता था शेर सबसे अपना काम करवाने के बाद दूसरों को जरुवत पढ़ने पर पीठ दिखा देता था जंगल में सभी को पता चल चुका था कि शेर सबसे दोस्ती करके अपना मतलब निकालता है और फिर दूसरों की मदद नहीं करता अब सभी लोग उस शेर से दूर रहने लगे जंगल में दोस्तों की तलाश में गूमते गूमते बहुत समय बीद गया लेकिन शेर को कोई नहीं मिला एक दिन वो जब अपनी गुफा में जा रहा था तो उसने देखा कि एक बुड़ा भालू भी उसकी गुफा के पास घर बना कर रहे रहा था उसके मन में हुआ कि इस बार भालू से दोस्ती करके इसका फाइदा उच्छाने में बड़ा मजा आएगा रोज शेर यही सोचता था कि किसी तरह भालू से बात हो जाए दो-तिन दिन बीद गए लेकिन उस भालू से बात करने का कोई बहाना नहीं मिला एक दिन उसने देखा कि भालू तो बुड़ा है उसके मन में हुआ कि यह बुड़ा भालू मेरा क्या काम आएगा इससे दोस्ती करने का कोई फाइदा नहीं है एक दिन शेर ने भालू को चीडिया से बात करते हुए सुना चीडिया भालू से पूछ रही थी आप इतनी बूडे हो गए हो तो अपने लिए खाना कैसे जुटाते हो भालू ने चीडिया को बताया पहले तो मैं मचली पकड़ कर खा लेता था लेकिन अब मैं ऐसा नहीं कर पाता इसका मतलब ये नहीं है कि मैं बूखा रहता हूँ मैं अब शेहत खाता हूँ उसका स्वाद बहुत अच्छा है इसके लिए मुझे अंदर घने जंगल में जाना होता है और मदू मख्यों से शेहत लेकर आना पड़ता है यह सारी बाते सुनने के बाद शेर के मन में हुआ कि मैंने भी कभी शेहत नहीं चखा है अब इस भालू से दोस्ती करके मैं शेहत का स्वाद चख सकता हूँ इसी सोच के साथ शेर ने एक योजना बनाई उस योजना के तहत शेर भालू के पास गया और कहने लगा आपने मुझे पहचाना आप जब जवान थे तो आपने मुझसे एक दिन कुछ मचलियां तालाब से निकाल कर खिलाई थी आपने मेरी इस तरह बहुत बार मदद की है मैं हर बार खो जाता था और आप से ही टकराता था भालू को कुछ याद नहीं आ रहा था उसने सोचा कि इतने सालों पुरानी बात है हो सकता है कि कभी इसकी मैंने मदद की हो भालू सोच ही रहा था कि तब तक शेर ने कहा अच्छा मैं चलता हूँ कभी कोई जरूरत हो तो मुझे याद करना इतना कहकर शेर अपनी गुफा के और चला गया भालू भी अपने घर चला गया लेकिन उसके दिमाग में शेर की बाते घूम रही थी उसने सोचा चलो कोई तो है जिससे बाते कर सकता हूँ अगले दिन शेर ने भालू से बात्चित शुरू करी इसी तरह शेर धीरे धीरे भालू से दोस्ती करने लगा एक दिन शेर ने भालू को अपने घर खाने पर बुलाया इधर भालू खाने का निमंतरन मिलने से बड़ा खुश था उधर शेर ने सोच लिया था कि किसी तरह से वो भालू को रात को खाना खाने नहीं देगा उसके मन में था कि मैं अपना खाना किसी को क्यों खाने दू मैं एक ही थाली में खाना लगाऊंगा और उसे जल्दी खतम कर दूँगा रात के समय जब भालू आया तो शेर ने ऐसे ही किया वो एक थाली में खाना लेकर आया दोनों साथ में खाने के लिए बैठे भालू बूड़ा था तो वो अराम से खाना शुरू करने लगा तभी शेर ने तेजी से खाना शुरू किया और कुछ ही समय में खाना खत्म कर दिया भालू बहुत निराश हुआ शेर ने कहा दोस्त मैं ऐसे ही खाना खाता हूँ दुखी मन से भालू वापस अपने घर आ गया अगले दिन चिडिया ने भालू से पूछा क्या हुआ तुम इतने दुखी क्यूं हो भालू ने रात को शेर के घर में हुई सारी बाते बता दी चिडिया ने हसते वह पूछा तुम्हें नहीं पता शेर कैसा है वो हमेशा सबसे दोस्ति करता है और फिर उनका फाइदा उठा कर चला जाता है वो कभी किसी की मदद नहीं करता अब तुम्हें किसी तरकीब से उसे सबक सिखाना चाहिए इतना कहकर चिडिया वहां से उड़ गई भालू ने भी ठान ली कि अब वो शेर को सबक जरूर सिखाएगा इसी सोच के साथ भालू एक बर फिर शेर की गुफा में गया उसने बिलकुल सामन्य तरीके से उससे बात की उसने शेर को लगने ही नहीं दिया कि उसे रात की बात का बुरा लगा है दोनों बाते करने लगे बातों ही बातों में शेर ने भालू से पूछा दोस्त तुम अपना रोज का खाना कहां से लाते हो भालू ने शेर को शहत के बारे में बता दिया शेर ने शहत का नाम सुनते ही कहा दोस्त तुमने तो आज तक मुझे शहत चक्वाया ही नहीं यह बात सुनते ही भालू के मन में हुआ कि अब शेर को सबक सिखाने का मौका मिल गया है उसने कहा तुम्हें शहद खाना है इतनी सी बात तुम रात को मेरे घर खाने पर आ जाना मैं तुम्हें शहद खिला दूँगा शेर बड़ा खुश हुआ वो रात होने का बेताबी से इंतजार करने लगा रात होते ही शेर तेजी से भालू की गुफा की तरफ बढ़ा शेर के आते ही भालू ने उसका स्वागत किया और बैटने के लिए कहा उसके बाद भालू ने अपने घर का दरवाजा बंध कर दिया शेर ने पूछा तुम दरवाजा क्यों बंध कर रहे हो भालू ने कहा अगर शहद की खुश्बू किसी और ने सूंग ली तो वो यहां आ जाएगा इसलिए दर्वाजा बन करना जरूरी है अब भालू ने मदू मक्खी का एक छत्ता लाकर शेर के सामने रख दिया और कहा इसी के अंदर शहद है जैसे ही शेर ने उसके अंदर मूँ डाला तो उसे मदू मक्खियों ने काटना शुरू कर दिया उसके पूरे चेहरे पर सूजन हो गई शेर जिस और भागता मदू मक्खिया उसका पीछा करती शेर में भालू से पूछा तुमने मुझे बताया क्यों नहीं कि शेहद कैसे खाना है भालू ने तम तम आते हुए जवाब दिया मैं शेहद ऐसे ही खाता हूँ शेर समझ गया कि भालू ने उससे बदला लिया है इसलिए वो वहाँ से चुप चाप चला गया तो दोस्तो कहानी से हमें क्या सीख मिलती है? शेर और भालू की कहानी से यह सीख मिलती है कि अगर किसी की मदद लो तो उसकी मदद करने के लिए तयार भी रहो हम दूसरों के साथ बुरा करेंगे तो हमारे साथ भी बुरा ही होगा क्योंकि कर्म किसी को भी नहीं छोड़ता है तो दोस्ता कैसी लगे आपको हमारी कहानी और उससे मिलिये सीख हमें कमेंस करके ज़रूर बताईएगा आपकी दोस्त वंचिका को आपकी कमेंस का इंतजार होता है अच्छे बच्चे बनिए, मम्मा की बात सुनिए, खाना टाइम पे खाईए अगर आप ये सब फॉलो करोगे तो आपकी दोस्त वंचिका आपके लिए अगली बार फिर से एक अन्यों की कहानी लेकर आएगी तब तक के लिए, बबाई, टिक केर